Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, जिन बच्चों को वेटनरी counseling का इंतजार था, अभी वो इंतजार खत्म हो चुका है। वेटनरी counseling स्टार्ट होने जा रही है। ये ट्वेंटी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी टू से स्टार्ट होने जा रही है। तो पहले मैं आपको इसका Schedule बताऊंगा, उसके बाद में बाकी कंडीशनें बताऊंगा। इस बार रूल्स चेंज हुआ है, क्या चेंज हुआ है उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो इसकी website V C R dot D A D F dot G O V dot in पर आप जैसे ही विजिट करेंगे तो counseling का पोर्टल मिलेगा। इस प्रकार से आपको यहाँ पर इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं seat मैट्रिक्स दिया हुआ है counseling 21-22 के लिए, इंफॉर्मेशन बुलेटिन दिया गया है, ऑनलाइन Schedule दिया गया है, नोडल ऑफिसर्स के यहाँ नंबर दिए गए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर Schedule बताऊंगा। पहले हम Schedule देख लेते हैं इसका ऑनलाइन Schedule क्या है। तो इसमें जो चेंज हुआ है इस बार, चेंज ये हुआ है कि इसके तीन राउंड में तीनों बार registration हो रहा है। पहले, इससे पहले ये हुआ करता था कि second राउंड में registration नहीं होता था, first round और mop up राउंड में ही फ्रेश registration होते थे, लेकिन इस साल से second राउंड में भी registration इसमें हो रहे हैं। तो first round का Schedule इस प्रकार से है। registration और पेमेंट ऑफ fees की जो डेट है ट्वेंटी फर्स्ट मार्च से लेके ट्वेंटी थ्री मार्च ट्वेंटी टू तक रहेगी। इसके बाद में चॉइस फिलिंग और लॉकिंग की जो डेट है वो ट्वेंटी फोर मार्च ट्वेंटी टू तक रहेगी। इसके बाद में seat अलॉटमेंट रहेगा ट्वेंटी फोर मार्च ट्वेंटी टू तक। इसके बाद में अनाउंसमेंट होगा रिजल्ट का, यानी कि seat अलॉटमेंट हो जाएगी ट्वेंटी फाइव मार्च ट्वेंटी टू फ्राइडे को। इसके बाद में कॉलेज में रिपोर्टिंग जो डेट रहेगी वो 25 मार्च से लेके 29 मार्च 22 तक रहेगी। तो इतना तो ये first round का Schedule है। इसके बाद में Schedule second राउंड का जो Schedule है वो इस प्रकार से है। registration और पेमेंट ऑफ fees की जो डेट रहेगी थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी टू से लेकर के टू अप्रैल ट्वेंटी टू तक रहेगी। इसके बाद आप चॉइस लॉक कर सकते हैं, चॉइस फिल कर सकते हैं, जिसकी लास्ट डेट फोर्थ अप्रैल ट्वेंटी टू मंडे तक रहेगी। इसके बाद में seat अलॉटमेंट का प्रोसेस फोर अप्रैल ट्वेंटी टू को होगा और इसमें रिजल्ट आ जाएगा फाइव अप्रैल ट्वेंटी टू को। जो second राउंड की रिपोर्टिंग का Schedule है वो फाइव फिफ्थ अप्रैल ट्वेंटी टू से लेकर के एट्थ अप्रैल ट्वेंटी टू तक रहेगा।
तो ये second राउंड का Schedule हो गया। अब हम बात करें mop up राउंड के Schedule की, तो mop up राउंड का जो registration है, पेमेंट ऑफ fees है, उसकी जो डेट है वो 11 अप्रैल 22 से लेकर के 13 अप्रैल 22 तक है। इसके बाद में ऑनलाइन चॉइस फिलिंग और चॉइस लॉकिंग की जो डेट रहेगी वो 11 अप्रैल 22 से लेकर के 13 अप्रैल 22 तक रहेगी। Seat अलॉटमेंट प्रोसेस रहेगा वो 13 अप्रैल 22 को होगा। रिजल्ट का अनाउंसमेंट होगा वो 14 अप्रैल 22 को होगा। रिपोर्टिंग रहेगी रिस्पेक्टिव कॉलेजेस में वो 18 से लेके 20 अप्रैल 22 तक रहेगी। तो ये Schedule है पूरा का पूरा तीनों राउंड्स का। और इस बार चेंज हुआ है वो ये है कि इस बार second राउंड में फ्रेश registration हो रहे हैं, यानी कि तीनों राउंड में ही फ्रेश registration हो रहे हैं। अब बात करते हैं हम seat मैट्रिक्स की। एक बार हम seat मैट्रिक्स देख लेते हैं तो इसमें जो वेटनरी की टोटल सीटें हैं ऑल इंडिया में वो 5087 सीट्स हैं। इसके बाद में इसमें जो 15% वेटनरी का कोटा होता है, वीसीआई कोटा होता है, AIPVT बोलते थे जिसको पहले, उसका कोटा है, उसकी सीटें हैं 781 सीट्स। अब इसमें कैटेगरी वाइज अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूशन है। यूआर कैटेगरी की 294 सीट्स हैं, टोटल 294 सीट्स हैं यूआर कैटेगरी की। यूआर पीडब्ल्यूडी की इसमें 15 सीट्स हैं। इसके बाद में जनरल ईडब्ल्यूएस की 73 सीट्स हैं, जनरल ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी की 3 सीट्स हैं इसमें, ओबीसी की 195 सीट्स हैं, ओबीसी पीडब्ल्यूडी की 10 सीट्स हैं, एससी की 109, एससी पीडब्ल्यूडी की 8 सीट्स हैं। इसके बाद में एसटी की 55 सीट्स हैं, एसटी पीडब्ल्यूडी की 2 सीट्स हैं। बाकी जिस प्रकार से all india quota के लिए mbbs, bds और ayush में ओबीसी का जो रिजर्वेशन हुआ है 27% इंप्लीमेंट हुआ है all india quota के लिए, वो वेटनरी में भी इंप्लीमेंट हो चुका है। तो ये भी इसमें दूसरा बड़ा चेंज हुआ है। इसमें 10% ईडब्ल्यूएस का रिजर्वेशन भी इंप्लीमेंट हो चुका है और 27% ओबीसी का रिजर्वेशन भी इस बार इसमें भी वेटनरी में भी लागू हो चुका है। तो ये दूसरा इसमें बड़ा चेंजिंग है। तो इसमें दो चेंजिंग हुए हैं इस साल के लिए। फर्स्ट चेंजिंग ये है कि इसमें second राउंड में हर एक राउंड में इसमें registration हो रहे हैं, और दूसरा ये है कि इसमें ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का इस बार कोटा इंप्लीमेंट हुआ है। तो ये हो गए इसमें चेंजेस। अब हम इसमें देखते हैं आगे इसमें एक डेट एक्सटेंड का पब्लिक नोटिस दिया गया है, तो वो क्या है? तो मैंने कुछ दिन पहले वीडियो बना के बताया था कि जो वेटनरी admission की जो लास्ट डेट है वो फिफ्टींथ अप्रैल 22 रखी गई है, लेकिन फिर भी ये लेट हो गया है Schedule, इसलिए अभी इसको एक्सटेंड करके इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है वो लास्ट डेट 30 अप्रैल 22 रखी गई है। यानी कि जो वेटनरी के admission होने हैं उसकी लास्ट डेट 30 अप्रैल 22 रहेगी। अब हम इसमें बाकी जो कंडीशनें हैं वो भी देख लेते हैं। इंफॉर्मेशन बुलेटिन दिया गया है जिसमें सारी कंडीशनें हैं, उसमें आप सभी कंडीशनें देख सकते हैं। आ, तो इंफॉर्मेशन बुलेटिन आप डाउनलोड करके इसमें जो भी कंडीशन रहेंगी इसकी वो आप इसमें देख सकते हैं। seat मैट्रिक्स देख सकते हैं, एलिजिबिलिटी देख सकते हैं। इसमें सारी की सारी कंडीशनें आपको इंफॉर्मेशन बुलेटिन में मिल जाएंगी, देख सकते हैं आप यहां से। तो ये तो हो गया इंफॉर्मेशन बुलेटिन का। अब इसमें जो बाकी दिए गए हैं, इसमें जैसे पब्लिक नोटिस दिया गया है, पब्लिक नोटिस में यही कहा गया है कि ये 21 अप्रैल मार्च 22 से counseling स्टार्ट होने जा रही है, ये पब्लिक नोटिस में कहा गया है। इसके बाद में इसमें जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं उनके सर्टिफिकेट्स के बारे में उनका फॉर्मेट दिया गया है, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट्स का फॉर्मेट दिया गया है, ओबीसी सर्टिफिकेट्स का फॉर्मेट दिया गया है और एससी सर्टिफिकेट का फॉर्मेट दिया गया है। वो आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल होगा। जो स्टेट का फॉर्मेट है वो भी इसमें मान्य है, तो इसमें आपको ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। तो ये था वेटनरी counseling के बारे में जानकारी। आप इसमें हमारी हेल्प भी ले सकते हैं, आप हमारी बुक डाउनलोड भी कर सकते हैं जिसमें प्रीवियस ईयर की कट ऑफ दी गई है वेटनरी की, तो आप वो कट ऑफ भी देख सकते हैं। आप हमारी इसके लिए पेड counseling सर्विसेज भी ले सकते हैं और पेड counseling सर्विसेज लेने के लिए आप जैसे बुक डाउनलोड करेंगे हम आपसे कांटेक्ट कर लेंगे। तो ये कंडीशनें थी वेटनरी course के लिए। बाकी जैसे जैसे इसके बारे में अपडेट मिलेगा, registration के बारे में, चॉइस फिलिंग के बारे में, हम आपको वीडियो बनाकर समझा देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।